जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, इस वीडियो में हम करेंगे बजट 2024 का संपूर्ण निचोड़ और बजट 2024 से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को करेंगे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो बहुत ही शानदार जबरदस्त होगी और आपको हर एक प्रश्न का उत्तर इसी क्लास में याद हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, संसद में पूर्ण बजट 2024 किसके द्वारा पेश किया गया है? निर्मला सीतारमण के द्वारा संसद में पूर्ण बजट 2024 को पेश किया गया है। इनका फोटो भी आप देख सकते हैं। डिटेल में हम जानते हैं कि बजट शब्द का अर्थ क्या होता है। बजट शब्द जो है ये फ्रेंच भाषा के बोगट से बना है, जिसका अर्थ होता है चमड़े का थैला। बजट शब्द का अर्थ क्या होता है? चमड़े का थैला बजट शब्द का अर्थ होता है। और संविधान के अनुच्छेद 112 के अनुसार आम बजट एक वित्त वर्ष में सरकार की आय व्यय का लेखा जोखा होता है। तो यहाँ पर आप याद रखिएगा, अनुच्छेद 112 में बजट शब्द को बताया गया है, अनुच्छेद 112 में बजट को बताया गया है। स्वतंत्र भारत का पहला बजट 1947 में, 1947 में स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया गया था, तो ये भी आप याद रखिएगा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने 23 जुलाई 2024 को सरकार का अंतरिम बजट 2024 पेश किया था। आगे बढ़ते हैं, क्या होता है पूर्ण बजट? तो पूर्ण बजट क्या होता है दोस्तों, और ये जुलाई में ही क्यों पेश किया जाता है? इस बार जुलाई में ही क्यों पेश किया जा रहा है पूर्ण बजट? क्योंकि वित्त मंत्री आमतौर पर सालाना केंद्रीय बजट पेश करती हैं और लोकसभा चुनाव के कारण इस साल दो बार बजट पेश हो रहा है। 1 फरवरी 2024 को एक अंतरिम बजट पेश किया गया था, लेकिन अब जब सरकार का गठन हो गया है तो पूर्ण केंद्रीय बजट पेश किया जाएगा। देश में लंबे समय तक आम चुनाव के दौरान ऐसा देखने को मिला है कि इलेक्शन के बाद पूर्ण केंद्रीय बजट पेश किया जाता है। नेक्स्ट है कि अंतरिम बजट क्या होता है। तो अंतरिम बजट क्या होता है इसे भी हम जान लेते हैं, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अंतरिम बजट जो है ये चुनावी वर्ष में नई सरकार चुने जाने तक थोड़े समय के लिए सरकारी खर्चों और राजस्व ब्यौरा होता है, अर्थात ये पूर्ण बजट के आने तक के लिए एक अस्थायी प्रावधान होता है। कृषि और सहायक सेक्टर के लिए 1.52 लाख करोड़ रुपए का ऐलान किया जा रहा है। सरकार नेशनल कॉरपोरेशन पॉलिसी लाने वाली है, वहीं सब्जियों की पैदावार बढ़ाने के लिए सरकार क्लस्टर स्कीम लाएगी। अगला क्वेश्चन, उच्च शिक्षा के लिए कितने लाख रुपए तक का लोन प्रदान किया जाएगा? हायर एजुकेशन के लिए 10 लाख रुपए तक का लोन प्रदान किया जाएगा। उच्च शिक्षा के लिए 10 लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा। डिटेल में इसे हम जानते हैं। केंद्रीय बजट 2024-25 में हर साल 25,000 छात्रों की मदद के लिए मॉडल कौशल ऋण योजना में संशोधन का प्रस्ताव है। घरेलू संस्थानों में उच्च शिक्षा के लिए 10 लाख रुपए तक के लोन के लिए ई वाउचर हर साल 1 लाख छात्रों को सीधे लोन राशि के 3% की वार्षिक ब्याज छूट के लिए दिए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट 2024 में शिक्षा, रोजगार और कौशल के लिए कितने लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है?
शिक्षा, रोजगार और कौशल के लिए कितने लाख रुपए का प्रावधान किया गया है? कितने लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है? 1.48 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है शिक्षा, रोजगार और कौशल के लिए। बजट 2024 के अनुसार भारत की मुद्रा स्फीति कितने प्रतिशत के लक्ष्य की ओर बढ़ी है? चार प्रतिशत के लक्ष्य की ओर बढ़ी है। भारत की इन्फ्लेशन जो है चार प्रतिशत लक्ष्य की ओर बढ़ी है बजट 2024 के अनुसार। पहली नौकरी करने वालों के लिए कितने हजार रुपए की मदद की जाएगी? बजट 2024 के अनुसार पंद्रह हजार रुपए की मदद की जाएगी। पहली नौकरी करने वाले वालों के लिए पंद्रह हजार रुपये तक की मदद की जाएगी। डिटेल में इसे हम जानते हैं। पहली नौकरी वालों के लिए एक लाख रुपए से कम सैलरी होने पर ईपीएफओ में पहली बार रजिस्टर करने वाले लोगों को पंद्रह हजार रुपये की मदद तीन किस्तों में मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट 2024 के अनुसार देश भर में कितने नई इंडस्ट्रियल पार्क बनाए जाएंगे? कितने नए इंडस्ट्रियल पार्क बनाए जाएंगे? 2024 के बजट के अनुसार 12 नए इंडस्ट्रियल पार्क बनाए जाएंगे। 12 नए इंडस्ट्रियल पार्क बनाए जाएंगे बजट 2024 के अनुसार। नेक्स्ट है कि कौशल विकास के लिए अगले पाँच साल में कितने लाख युवाओं को कुशल बनाने का लक्ष्य रखा गया है? 20 लाख युवाओं को कुशल बनाने का लक्ष्य रखा गया है। कौशल विकास के लिए अगले पाँच साल में 20 लाख युवाओं को कुशल बनाने का लक्ष्य रखा गया है। पूर्वोत्तर राज्यों में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से कितनी शाखाएं स्थापित की जाएंगी? इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की कितनी शाखाएं स्थापित की जाएंगी? नॉर्थ ईस्ट में सौ से अधिक शाखाएं स्थापित की जाएंगी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि बजट 2024 में महिलाओं और लड़कियों को लाभ पहुंचाने वाली योजनाओं के लिए कितने लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया जाएगा? तीन लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया जाएगा दोस्तों, तीन लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया जाएगा महिलाओं और लड़कियों को लाभ पहुंचाने वाली योजनाओं के लिए। नेक्स्ट है कि पीएम आवास योजना के तहत कितने करोड़ अतिरिक्त घर बनाए जाएंगे? तीन करोड़ अतिरिक्त घर बनाए जाएंगे। पीएम आवास योजना के तहत तीन करोड़ अतिरिक्त घर बनाए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है कि इंटर्नशिप प्रोग्राम के तहत एक करोड़ युवाओं को कितने हजार रुपए प्रतिमाह भत्ता प्रदान किया जाएगा? पाँच हजार रुपये प्रतिमाह भत्ता प्रदान किया जाएगा। इंटर्नशिप प्रोग्राम के तहत एक करोड़ युवाओं को पाँच हजार रुपये प्रतिमाह भत्ता प्रदान किया जाएगा। डिटेल में हम जानते हैं 500 शीर्ष कंपनियों में एक करोड़ युवाओं को इंटर्नशिप के अवसर प्रदान करने के लिए योजना शुरू करेगी सरकार और पाँच हजार रुपये प्रतिमाह इंटर्नशिप भत्ता और छः हजार रुपये की एक मुश्त सहायता प्रदान की जाएगी। बजट 2024 में कितने राज्यों में नए किसान क्रेडिट कार्ड लॉन्च किए जाएंगे? तो पांच राज्यों में लॉन्च किए जाएंगे दोस्तों, पांच राज्यों में नए किसान क्रेडिट कार्ड लॉन्च किए जाएंगे फाइव स्टेट में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बजट 2024 में बिहार राज्य को कितने हजार करोड़ रुपए की मदद दी जाएगी? अट्ठावन हजार नौ सौ करोड़ रुपए की मदद दी जाएगी बिहार राज्य को। बजट 2024 के अनुसार अट्ठावन हजार नौ सौ करोड़ रुपए की मदद की जाएगी बिहार को। डिटेल में हम जानते हैं बिहार में छब्बीस हजार करोड़ से सड़कों का जाल बिछाया जाएगा और निर्मला सीतारमण जी ने बताया कि पटना पूर्णिया एक्सप्रेसवे को मंजूरी दे दी गई है और बिहार के पीर पैंती में 2400 मेगावाट का पावर प्रोजेक्ट स्थापित किया जाएगा। इसी के साथ केंद्र सरकार गंगा पर दो नए ब्रिज भी बनवाएगी। बाढ़ से निपटने और राहत के लिए 11,500 करोड़ रुपए बिहार राज्य को दिए जाएंगे। मुद्रा लोन की राशि 10 लाख से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? मुद्रा लोन की जो रकम है ये 10 लाख से बढ़ाकर के 20 लाख रुपए कर दिया गया है। मुद्रा लोन का जो अमाउंट था 10 लाख रुपए था और उसे अब बढ़ा करके 20 लाख रुपए कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत कितने करोड़ घरों को हर महीने 300 यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी? एक करोड़ घरों को दी जाएगी, एक करोड़ घरों को 300 यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी। सोना और चांदी के गहनों पर कस्टम ड्यूटी कितनी कम कर दी गई है? छः परसेंट कम कर दी गई है। छः परसेंट सोना और चांदी के गहनों पर कस्टम ड्यूटी कम कर दी गई है। नेक्स्ट है कि बजट 2024 के अनुसार कितने लाख रुपए की आमदनी तक कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा? तीन लाख रुपए की आमदनी तक कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा बजट 2024 के अनुसार। इनकम टैक्स स्लैब में बड़े बदलाव किए गए हैं। नई टैक्स रिजीम में जीरो से लेकर तीन लाख रुपए तक कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। नई कर व्यवस्था में तीन लाख तक कर मुक्त किया गया है। नौकरी पेशा को राहत दी गई है, तीन लाख तक की कोई भी कर नहीं देना पड़ेगा और स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार से बढ़ा करके पचहत्तर हजार रुपये किया गया है। अगला क्वेश्चन, तीन से सात लाख रुपए तक की आय पर कितने प्रतिशत टैक्स लगेगा? तीन से सात लाख रुपए तक की आय पर पाँच परसेंट का टैक्स लगेगा, फाइव परसेंट का टैक्स लगेगा। नेक्स्ट है कि सात से सात से दस लाख रुपए तक की आय पर कितने प्रतिशत का टैक्स लगेगा? दस परसेंट का टैक्स लगाया जाएगा। सात से दस लाख रुपए तक की आय पर दस परसेंट का टैक्स लगाया जाएगा। और अगला है कि दस से बारह लाख रुपए तक की आय पर कितने प्रतिशत टैक्स लगेगा? तो अगर आपकी इनकम दस से बारह लाख रुपए हैं तो इस पर टैक्स लगेगा पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट का टैक्स लगेगा अगर आपकी आय दस से बारह लाख रुपए हैं। नेक्स्ट है कि बारह से पंद्रह लाख रुपए तक की आय पर कितने प्रतिशत का टैक्स लगाया जाएगा? बीस परसेंट का टैक्स लगाएगा, लगाया जाएगा अगर आपकी आय है बारह से पंद्रह लाख रुपए। और अगला है कि पंद्रह लाख रुपए से ऊपर की आय पर कितने प्रतिशत का टैक्स लगेगा? तीस परसेंट का टैक्स लगेगा दोस्तों, तीस परसेंट का टैक्स लगेगा अगर आपकी इनकम पंद्रह लाख रुपए से ज़्यादा है।
बजट 2024 के अनुसार पूर्वोत्तर राज्यों के लिए कौन सी योजना बनाई जाएगी? पूर्वोदय योजना बनाई जाएगी, पूर्वोदय योजना बनाई जाएगी पूर्वोत्तर राज्यों के लिए बजट 2024 के अनुसार। पूर्वोत्तर राज्यों के लिए सरकार पूर्वोदय योजना बनाएगी और पूर्वोदय योजना में बिहार, झारखंड, ओडिशा और आंध्र प्रदेश शामिल हैं। अगला क्वेश्चन, बजट 2024 के अनुसार किस राज्य में महाबोधि और विष्णुपद कॉरिडोर का विकास होगा? तो बिहार में विकास होगा दोस्तों, बिहार में महाबोधि और विष्णुपद कॉरिडोर का विकास किया जाएगा बजट 2024 के अनुसार। डिटेल में हम इसे जानते हैं। गया में विष्णुपथ मंदिर और बोध गया में महाबोधि मंदिर का आध्यात्मिक महत्व बहुत अधिक है। हम उन्हें विश्व स्तरीय पर्यटन स्थल बनाने के लिए सफल काशी विश्वनाथ कॉरिडोर की तर्ज पर वहां कॉरिडोर विकसित करेंगे। उन्होंने आगे कहा कि बिहार में राजगीर और नालंदा के लिए एक व्यापक विकास की पहल की जाएगी और हम ओडिशा में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, जिसमें प्राकृतिक सुंदरता, मंदिर शिल्पकला, प्राकृतिक परिदृश्य, वन्यजीव अभयारण्य और प्राचीन समुद्र तट हैं, इसका विकास करेंगे। अगला क्वेश्चन, बजट 2024 में पीएम अर्बन हाउसिंग प्लान के लिए कितने लाख करोड़ रुपए का ऐलान किया गया है? 10 लाख करोड़ रुपए का ऐलान किया गया है दोस्तों, दस लाख रुपए दस लाख करोड़ रुपए का ऐलान किया गया है पीएम अर्बन हाउसिंग प्लान के लिए। पीएम अर्बन हाउसिंग प्लान के लिए 10 लाख करोड़ रुपए का ऐलान किया गया है। वित्त मंत्री ने कहा कि रेंटल हाउसिंग को बढ़ावा दिया जाएगा, वहीं रेंटल हाउसिंग रेगुलेशन के लिए नियम बनाए जाएंगे। स्टाम्प ड्यूटी कम करने वाले राज्यों को बढ़ावा दिया जाएगा और एनर्जी ट्रांजिशन के लिए नई नीति लाई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट 2024 के अनुसार सिडबी की कितनी नई शाखाएं 2024 में खोली जाएंगी? 24 नई शाखाएं खोली जाएंगी सिडबी के, 24 नए ब्रांच खोले जाएंगे 2024 में बजट 2024 के अनुसार। सिडबी क्या है दोस्तों, इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो सिडबी का फुल फॉर्म होता है small industries development bank of India. SIDBI का फुल फॉर्म होता है। स्थापना इसकी 2 अप्रैल 1990 को की गई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय, ये उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में स्थित है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष और एमडी हैं मनोज मित्तल। मनोज मित्तल वर्तमान में सिडबी के अध्यक्ष और एमडी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट 2024 में सरकार ने विकसित भारत के लिए कितनी नई प्राथमिकताएं बताई हैं? 9 प्राथमिकता प्राथमिकताएं बताई हैं भारत ने। भारत के विकसित के लिए, भारत के विकास के लिए 9 प्राथमिकताएं बताई हैं सरकार ने बजट 2024 में। नेक्स्ट है कि बजट 2024 में प्रधानमंत्री जनजाति उन्नत ग्राम अभियान के तहत कितने हजार गांवों को लाभान्वित किया जाएगा? तिरसठ हजार गांवों को लाभान्वित किया जाएगा और इन तिरसठ हजार गांवों में 5 करोड़ लोगों को लाभान्वित किया जाएगा। तिरसठ हजार गांवों में 5 करोड़ लोगों को लाभान्वित किया जाएगा।
बजट 2024 के अनुसार खरीफ फसलों के लिए डिजिटल सर्वेक्षण कितने जिलों में किया जाएगा? 400 जिलों में किया जाएगा दोस्तों, 400 जिलों में डिजिटल सर्वेक्षण किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बजट 2024 में बच्चों के लिए कौन सी एक योजना शुरू की जाएगी? एनपीएस वात्सल्य योजना शुरू की जाएगी बच्चों के लिए बजट 2024 में। डिटेल में इसे जानते हैं हम। एनपीएस वात्सल्य के रूप में नाबालिग बच्चों के लिए माता-पिता और अभिभावकों द्वारा योगदान के लिए एक योजना शुरू की जाएगी और नाबालिग के वयस्क होने पर योजना को निर्बाध रूप से सामान्य एनपीएस खाते में परिवर्तित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट शब्द का अर्थ क्या होता है? दोस्तों अब बजट से संबंधित जो स्टैटिक जीके के प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में, अब हम उन्हें कर लेते हैं। तो बजट शब्द का अर्थ क्या होता है आप अभी पढ़ चुके हैं, चमड़े का थैला होता है बजट शब्द का अर्थ, और बजट जो है ये फ्रांच शब्द पॉकेट से बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहला बजट 7 अप्रैल 1860 को किसने पेश किया था? जेम्स विल्सन ने पेश किया था। जेम्स विल्सन ने 7 अप्रैल 1860 को भारत का पहला बजट पेश किया था, जेम्स विल्सन ने। डिटेल में हम इसे जानते हैं दोस्तों, भारत में पहली बार बजट 7 अप्रैल 1860 को पेश किया गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी से जुड़े स्कॉटिश अर्थशास्त्री एवं नेता जेम्स विल्सन ने ब्रिटिश साम्राज्य के समक्ष भारत का बजट रखा था। अगला क्वेश्चन, भारत में पहला बजट कब पेश किया गया था? भारत का जो पहला बजट है 18 फरवरी 1860 को पेश किया गया था। 18 फरवरी 1860 को भारत का पहला बजट पेश किया गया था। भारत में बजट प्रणाली की शुरुआत किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान की गई थी? लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में बजट प्रणाली की शुरुआत भारत में पहली बार की गई थी, लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में। अगला, अगला क्वेश्चन है कि संविधान में बजट शब्द की जगह क्या प्रयोग किया गया है? संविधान में दोस्तों बजट शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। बजट शब्द की जगह एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट और वार्षिक वित्तीय विवरण के बारे में बताया गया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वार्षिक वित्तीय विवरण का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 112 में है। आर्टिकल 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण बताए गए हैं। एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है ये अनुच्छेद 112 में बताए गए हैं। नेक्स्ट है कि किस वर्ष सर विलियम वर्थ की अध्यक्षता में ईस्ट इंडिया रेलवे कमेटी या एकवर्थ समिति की सिफारिशों पर सामान्य सरकारी वित्त से रेलवे वित्त को अलग कर दिया गया था? 1924 में अलग कर दिया गया था। 1924 में सामान्य सरकारी वित्त से रेलवे वित्त को अलग कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन है कि भारत का केंद्रीय बजट और रेलवे बजट किस वर्ष में विलय किया गया था? 2017 में विलय किया गया था। 2017 में केंद्रीय बजट और रेलवे बजट को विलय कर दिया गया था।
भारत में कौन सा मंत्रालय बजट तैयार करता है? वित्त मंत्रालय, फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है ये बजट तैयार करती है भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? आर के शनमुखम चेट्टी ने पेश किया था। आर के शनमुखम चेट्टी ने स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था। डिटेल में इसे हम जानते हैं कि स्वतंत्र भारत का पहला बजट 26 नवंबर 1947 को पेश किया गया था और तत्कालीन वित्त मंत्री आर के शनमुखम चेट्टी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा बजट भारत का पहला पेपरलेस बजट था? भारत का पहला पेपरलेस बजट था 2021-22 का बजट जो था ये भारत का पहला पेपरलेस बजट था। संसद में कितनी बार पेपरलेस बजट को पेश किया गया है? चार बार पेपरलेस बजट को पेश किया गया है संसद में, पार्लियामेंट में चार बार पेपरलेस बजट को पेश किया गया है। 2021 में पहला पेपरलेस बजट पेश किया गया था। इसके बाद देश में पेपरलेस बजट की परंपरा शुरू हो गई और वित्त मंत्री की ओर से अब टेबलेट के जरिए पेपरलेस बजट को पेश किया जाता है। टेबलेट से ही वित्त मंत्री बजट के सभी महत्वपूर्ण बिंदु संसद में रखती हैं और वित्त वर्ष 2022 और वित्त वर्ष 2023 का बजट भी पेपरलेस बजट था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण जो हैं ये भारत की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री हैं, निर्मला सीतारमण। भारत की पहली महिला वित्त मंत्री कौन थी? इंदिरा गांधी थी दोस्तों, जो भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री भी बनी थी। ये भारत की प्रथम महिला वित्त मंत्री भी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बजट में क्या होता है? तो बजट में क्या होता है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। बजट में सरकार की आमदनी और प्रस्तावित योजनाओं पर होने वाले खर्च का विवरण होता है, सरकार की कमाई और खर्च का ब्यौरा होता है, मंत्रालयों को उनके खर्च के लिए धनराशि का आवंटन ये बजट में बताया जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लगातार सातवीं बार बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? निर्मला सीतारमण पहली महिला वित्त मंत्री बनी हैं, जो लगातार सातवीं बार बजट पेश करने वाली पहली महिला बनी हैं। भारत में निम्न में से कौन सा बजट का प्रकार नहीं है? तो आरक्षित जो है ये बजट का प्रकार नहीं है। इसके अलावा संतुलित, अधिशेष और घाटे का बजट होता है। ये तीन प्रकार के बजट के प्रकार हैं, लेकिन आरक्षित जो है ये बजट का प्रकार नहीं है। भारत में शून्य बेस बजट का प्रयोग पहली बार किस वर्ष किया गया था? शून्य बेस बजट का प्रयोग पहली बार भारत में उन्नीस सौ सत्तासी में किया गया था, 1987 में। अगला क्वेश्चन है, किसने भारत में सबसे लंबा बजट भाषण दिया था? निर्मला सीतारमण जी ने सबसे लंबा बजट भाषण दिया है भारत में। इन्होंने 2020 में 2020 में इन्होंने 2 घंटे 40 मिनट का भाषण दिया था, 2 घंटे 40 मिनट का भाषण दिया था। निर्मला सीतारमण जी ने सबसे लंबा भाषण दिया था 2020 में, बजट का सबसे लंबा भाषण दिया था 2 घंटे 40 मिनट का। अगला क्वेश्चन, सबसे छोटा बजट भाषण किसने दिया था?
हीरू भाई मुलजी भाई पटेल ने, हीरू भाई मुलजी भाई पटेल ने सबसे छोटा बजट भाषण दिया था संसद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के कितने प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया था? तो तीन प्रधानमंत्री थे जो प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किए थे। कौन कौन से हैं? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं, राजीव गांधी हैं और इसके अलावा इंदिरा गांधी हैं जो प्रधानमंत्री रहते हुए बजट भी पेश किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गणतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? गणतंत्र भारत का जो पहला बजट था जान मथाई के द्वारा पेश किया गया था। जान मथाई के द्वारा गणतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया गया था। गणतंत्र भारत का पहला बजट कब पेश किया गया था? गणतंत्र भारत का पहला बजट 15 फरवरी उन्नीस सौ बावन को पेश किया गया था। 15 फरवरी उन्नीस सौ बावन को गणतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि सबसे अधिक बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड किस नेता के पास है? मोरारजी देसाई ने सबसे अधिक बार बजट पेश किया है, मोरारजी देसाई ने। डिटेल में हम इसे देखते हैं। ये रिकॉर्ड पूर्व प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई के नाम पर है, जिन्होंने उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच वित्त मंत्री रहते हुए सर्वाधिक बार 10 बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड बनाया है। और इसके बाद पी चिदम्बरम ने 9 बार बजट पेश किया है, प्रणब मुखर्जी ने 8 बार, यशवंत सिन्हा ने 8 बार और मनमोहन सिंह ने 6 बार बजट पेश किया है। अगला क्वेश्चन, 2017 से पहले बजट किस तिथि को पेश किया जाता था? फरवरी के अंत में। 2017 से पहले बजट को फरवरी के अंत में पेश किया जाता था। अगला क्वेश्चन है, 2017 के बाद बजट किस तिथि को पेश किया जाने लगा? 1 फरवरी को बजट पेश किया जाने लगा। 2017 के बाद लगातार 1 फरवरी को बजट पेश किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि अंतरिम बजट को क्या कहा जाता है? अंतरिम बजट को मिनी बजट और ओन आर्ट अकाउंट भी कहते हैं, वोट ऑन अकाउंट या फिर मिनी बजट भी कहते हैं अंतरिम बजट को। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, उपयुक्त दोनों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। भारत के वित्तीय वर्ष की शुरुआत कब होती है? भारत के वित्तीय वर्ष की शुरुआत 1 अप्रैल को होती है। 1 अप्रैल से भारत के वित्तीय वर्ष की शुरुआत होती है। अगला क्वेश्चन है, किस वित्त मंत्री ने एक भी बजट पेश नहीं किया? तो केसी नियोगी वित्त मंत्री हैं जिन्होंने एक भी बजट नहीं पेश किया था, केसी नियोगी हैं। डिटेल में इसे हम जानते हैं, केसी नियोगी और एच एन बहुगुणा केवल ऐसे दो वित्त मंत्री हैं जिन्होंने भारत में केंद्रीय बजट पेश नहीं किया था। और ऐसा इसलिए था क्योंकि वे दो बजट दिनों के बीच इतने कम समय के लिए पद पर रहे कि उन्हें बजट पेश करने का कोई अवसर ही नहीं मिला। केसी नियोगी जो हैं ये भारत के दूसरे वित्त मंत्री थे और इन्होंने केवल 35 दिनों के लिए वित्त मंत्री का पद संभाला था, इसीलिए इन्हें बजट पेश करने का अवसर नहीं मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस साल में बजट दो बार प्रस्तुत किया जा सकता है? इलेक्शन ईयर में बजट को दो बार प्रस्तुत किया जा सकता है और इस, इस, इस बार हुआ है 2024 में दो बार बजट को पेश किया गया है क्योंकि इस बार इलेक्शन ईयर था। अगला क्वेश्चन, किस साल पहली बार बजट हिंदी में तैयार किया गया था? 1955-56 में जो बजट था, 1955-56 का जो बजट था ये हिंदी में बजट तैयार किया गया था। दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसे लगी एंड कमेंट सेक्शन बताइए कि आपको नेक्स्ट टॉपिक किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, हम उस टॉपिक पर वीडियो जरूर बनाएंगे। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।